दोस्तो वाटसेप के बारे में तो हम सब जानते ही हैं और हम सब इसे यूज भी करते हैं मगर दोस्तो क्या आपने जीवी वाटसेप के बारे में सुना है क्योंकि दोस्तो आज कल इस जीवी वाटसेप के बारे में काफी ज्यादा सुनने को मिलना है मगर दोस्तों क्या आपने कभी GV WhatsApp के बारे में सुना है अगर नहीं तो बहुत अच्छा है और हाँ दोस्तों अगर इसके बारे में आपने कभी सुना है तो दोस्तों आप नहीं जानते हैं कि ये GV WhatsApp आपके लिए कितना खतरनाक है और दोस्तों अगर आपने इसे गलती इसे डाउनलूड कर लिया है तो दोस्तों मैं आपको सला दूँगा कि इस जीवी वटसेप को जतना जल्दी हो सके उतना जल्दी इसे अननोज स्टॉल कर दीजिए क्योंकि ये अप आपके पूरी परसनल जानकारी चोरा सकती है तो फिर दोस्तों आज का ये वीडियो आप पूरा देखते रही क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो मैं आपसे इसी जीवी वटसेप एप के बारे में बात करने वाला हूँ लेकिन दोस्तो इस वीडियो में अगर बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ इस चैनल लोग सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि दोस्तो मैं हरोज इसी तरह के लेटिस्ट और नोलेबल विडिस लेका राते रहता हूँ तो हाई दोस्तो मेरा नाम है पवन कुमार और आप देख रहे हैं टेकनिकल कुदिन यूटूब चैनल तो फर चली दोस्तो शुरू करने आज का ये वीडियो दोस्तो जब भी हमारे दिमाग में किसी भी मेसेजी के अप का नाम आता है तो दोस्तो सबसे पहले हमारे सामने वर्टसेप ही दिखाई देता है फिर चाहे दोस्तो हमारी बर्क लाइप हो या परसनल लाइप ये अप हमारे चारों तरफ घुमता ही रहता है जहां दोस्तो एक तरह पूरी दुनिया में WhatsApp इतना लोग प्रिय हो चुका है और दोस्तो यहां GB WhatsApp भी अपने फैर फैलाने में लगा हुआ है दोस्तो यह GB WhatsApp इतना खतरनाक है कि यह आपका पूरा का पूरा परसनल डेटा चुरा लेता है और दोस्तो इसलिए हम सबको इस GV WhatsApp से सावधान रेने की जरूरत है चली दोस्तो आप जानते हैं कि यह GV WhatsApp एप क्या है दोस्तो यह WhatsApp का किलोन है यह यूँ भी कहा जा सकता है कि यह इसका forked version है जहां दोस्तो आप इस GV WhatsApp में भी WhatsApp की तरह ही चैटिंग, कॉलिंग, वीडियो कॉलिंग और दूसरे काम भी कर सकते हैं जिस तरह से आप WhatsApp में करते हैं इसके अलाबा दोस्तो GV WhatsApp यूजर को कस्टमाईजेसन की भी सुभिदा देता है इसमें कुछ अतिरिक्त फीचर भी दी गए हैं जो इसके इस्तेमाल को और आसान बना देते हैं इसलिए दोस्तो यह जीवी WhatsApp आपके परसनल डीटेल्स के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है क्योंकि दोस्तो इस जीवी WhatsApp में आपको वो सारे फीचर देखने को मिलते हैं जिसमें आपको आपके परसनल डीटेल्स के नुकसान क्या क्या है दोस्तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप जीवी WhatsApp इस्तेमाल करते हैं तो आपका ओरिजिनल WhatsApp भी हैक हो सकता है और दोस्तो यह के लोन एप आपके परसनल फूरी जानकारी को भी चुरा सकता है दोस्तो इस एप के सबसे एहम बात यह भी है कि यह एप आपको पेलेश्टोर पर देखने को नहीं मिलता है इसलिए दोस्तो इस app को download करने के लिए आपको इसके app के file को download करना होता है जो कि दोस्तो सुरक्षित तो बिल्कुल भी नहीं है इसलिए दोस्तो अगर आप अपने personal WhatsApp account को delete या hack होने से बचाना चाहते हैं तो इस app से आपको दूरी बनाई रखनी होगी इसलिए दोस्तो अगर आप WhatsApp के अलाबा कोई भी app download करते हैं तो दोस्तो उसे direct आपके लिए store से ही download कीजिए और अगर आप किसी भी app की AP के file को download करते हैं तो दोस्तो ये आपके लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है और दोस्तो आपको इस बात का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है कि अगर आपको इस जी भी WhatsApp का कहीं भी link मिलता है या दोस्तो अगर आपको कोई भी download करने के लिए बोलता है तो बिल्कुल भी इस app की AP के file को download ना करें क्योंकि दोस्तो ये आपके personal data के लिए काफी खतरनाक हो सकता है तो बस दोस्तो आज का ये video आपको कैसा लगा मुझे नीचे दिगे comment section में comment करके जरूर बताएं और दोस्तों साथ आज का ये video पसंद आया फिलीज लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ इस video को share कर दीजे और अभी इतनके चैनल रोग सब्सक्राब निगे तब सबक्राइब कर दोबा दीजे झाल